Akashwani Bhopal से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। उच्चतम न्यायालय द्वारा कल सुबह महाराष्ट्र मामले पर फैसला सुनाया जाएगा। राज्यपाल द्वारा भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाने के निर्णय को शिवसेना, राष्ट्रवादी Congress पार्टी एनसीपी और Congress ने चुनौती दी है। केंद्र ने आज न्यायमूर्ति एन वी रमना, न्यायमूर्ति अशोक भूषण और न्यायमूर्ति संजीव खन्ना की पीठ को बताया कि राज्यपाल ने अपने विवेकाधिकार का इस्तेमाल करते हुए तेईस नवंबर को सबसे बड़ी पार्टी को सरकार बनाने का निमंत्रण दिया था। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने न्यायालय से कहा है कि राज्यपाल से ये अपेक्षा नहीं की जा सकती कि वे ये जानने का प्रयास करें कि कौन सी पार्टी के पास पर्याप्त समर्थन है। आज सवेरे न्यायालय में सुनवाई शुरू होते ही तुषार मेहता ने राज्यपाल और फडणवीस के वे पत्र सौंपे जो उसने कल सौंपने को कहा था। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के फडणवीस को आमंत्रित करने के पत्र की जांच के बाद शीर्ष न्यायालय ने कहा है कि अभी ये फैसला किया जाना है कि मुख्यमंत्री को सदन में बहुमत प्राप्त है या नहीं। शिवसेना की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा कि इन तीनों दलों के पास राज्य के एक सौ चौवन विधायकों के हलफनामे पर भाजपा से चौबीस घंटे के भीतर बहुमत सिद्ध करने को कहा जाना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री कैलाश जोशी का आज देवास जिले के हाट पिपलिया में अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनकी पार्थिव देह जिले की सीमा दौलतपुर पहुंचने पर बड़ी संख्या में लोगों ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह सहित कई नेता मौजूद रहे। श्री जोशी का कल Bhopal में एक निजी अस्पताल में निधन हो गया था। इक्यानवे वर्षीय श्री जोशी लंबे समय से बीमार थे। राज्य सरकार ने उनके निधन पर तीन दिन का राजकीय शोक घोषित किया है। गांधी दर्शन पद यात्रा आज सीहोर जिले के अमलाह पहुंची। यहां नागरिकों और ग्रामीणों ने यात्रा का भव्य स्वागत किया। इस अवसर पर पदयात्रियों ने गांधी जी के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालते हुए कहा कि आज हमारे देश को फिर एक गांधी की जरूरत है, जो देश में सांप्रदायिक सद्भाव और देश की अखंडता तथा संविधान की रक्षा कर सके। Jabalpur के वेटनरी विश्वविद्यालय की कृषि विभाग के शोधकर्ता छात्रों ने ऐसी तकनीक विकसित की है, जिसके जरिए किसान अब अपने घर के आंगन में भी मछली पाल सकेंगे। बायोफ्लॉक फिश मॉडल नाम की इस तकनीक में पांच से आठ फीट लंबा एक टैंक घर के आंगन में बनाया जाता है। इस टैंक में रोहू, कतला सहित विभिन्न प्रजातियों की मछलियां तैयार की जा सकती हैं। विश्वविद्यालय के सहायक प्राध्यापक डॉक्टर सोना दुबे ने बताया है कि ये तकनीक ऐसे स्थान पर भी कारगर सिद्ध होगी जहां पानी और भूमि की समस्या है।
इसका मुख्य उद्देश्य ये रहता है कि इसमें जो छोटे एरिया में हम ज़्यादा मछली का संग्रहण करके उनको पाल सकते हैं, क्योंकि इसमें टेक्निक के द्वारा, इस बायोफ्लॉक टेक्निक के द्वारा जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, जो अमोनिया होता है, उसको हम प्रोटीन में कन्वर्ट करते हैं, जो कि उनका खाद्य पदार्थ बनता है। और इस तरह से कम स्थान पे पानी की गुणवत्ता को बनाए रखते हुए मछलियों का अच्छा उत्पादन संभव है।
Bhopal के ईटखेड़ी में चल रहा बहत्तरवां आलमी तबलीगी इज्तिमा आज सामूहिक दुआ के साथ समाप्त हो गया। चार दिवसीय इस धार्मिक समागम में बड़ी संख्या में लोगों ने शिरकत की। सामूहिक दुआ में प्रदेश के साथ ही देश और दुनिया में अमन चैन की कामना की गई। अठारह वर्षीय लक्ष्य सेन ने आज अपना पहला स्कॉटिश ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है। फाइनल में उन्होंने ब्राजील के यगोर कोएल्हो को 18-21, 21-18, 21-19 से हराया। मैच छप्पन मिनट में ही खत्म हो गया। लक्ष्य स्कॉटिश ओपन जीतने वाले चौथे खिलाड़ी हैं। सात साल पहले भारत के आनंद पवार ने ये टूर्नामेंट जीता था। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्य सचिव एस आर मोहंती ने कल ओरछा महोत्सव की तैयारियों की समीक्षा की। शहडोल जिले में समर्थन मूल्य पर धान खरीदी दो दिसंबर से की जाएगी। केंद्र सरकार की नीतियों के विरोध में आज मुरैना में Congress कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। वहीं उमरिया में भी पार्टी कार्यकर्ताओं ने महंगाई और बेरोजगारी को लेकर धरना प्रदर्शन किया। सतना जिले में कलेक्टर ने आज गौशाला निर्माण, सीएम हेल्पलाइन के लंबित प्रकरणों सहित विभिन्न विभागों के कार्यों की समीक्षा की। Bhopal पुलिस ने एक महिला से इकहत्तर लाख ठगने के मामले में नाइजीरिया के एक नागरिक को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। नीमच जिले के मनासा में मोटरसाइकिलों की आमने सामने की भिड़ंत में एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि तीन लोग घायल हो गए। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।